देखो, जहाँ स्नेह होता है वहाँ गोष्ठी नहीं होती है, शब्दों का अभाव हो जाता है। जैसे हमने गोपियों का सुना, भाई पहले उन्होंने नया नया प्रेम लगा, गोपी गीत गाए, पर बाद में जब भगवान चले गए वहाँ से और जो भी हुआ, फिर गोपी गीत नहीं गाए। मिलती भी हैं तो सारी चुप रहती हैं, मिलती भी हैं तो सारी मौन में हैं, मिलती भी हैं तो कोई कोई आवाज़ नहीं कर रहा है। इसका मतलब है जहाँ स्नेह होता है वहाँ गोष्ठी नहीं होती है, शब्दों का अभाव हो जाता है। वैसे भी देखो, नया नया प्रेम लगता है गुरु से भी, हम लोग कई तरह से उनको अपना प्रेम बताने की कोशिश करते हैं। आगे चल के हम उस टॉपिक से ही मौन हो जाते हैं। उनको भी पता है मेरा प्रेम है, मुझे भी पता है प्रेम है, अब बोल के क्या करें, मौन आ जाता है ना। ये बोला है प्रेमियों ने कि जहाँ मुख मौन होता है, निगाहों से काम होता है, उस महफिल का प्रेम नाम होता है। प्रेम नाम ही उस महफिल का है जहाँ पर शब्दों का अभाव हो जाता है। अभी लड़का लड़की का ही प्रेम होता है, शुरू में सारा दिन I love you I love you her phone पे बोलते हैं, हर मैसेज में लिखते हैं। शादी के बाद कोई नहीं लिखता। भैया प्रेम का परिणाम निकल आया सामने, शादी हो गई। भक्त का परिणाम निकल आता है प्रेम का <clears throat> कि वो हर समय भगवान में खोया रहता है। तो बोल के भी क्या करे, मैं तुम्हारा तुम मेरे, समझ आ गई भगवान मेरा है ही, मैं भगवान का ही हूँ। और भगवान को भूल पड़ी नहीं थी, भूल तो भाई इधर ही पड़ी हुई थी, तो यहाँ भूल पड़ी थी, दुरुस्त कर ली, बात ख़त्म हो गई। अपने आप को याद दिलाया। वो पिक्चर में तो दूसरे को सेटिस्फाई करते हैं, सौ साल पहले मुझे तुमसे प्यार था, आज भी है और कल भी रहेगा। भक्त अपने को संतुष्ट करता है कि आज जुगाद से ईश्वर का ही अंश हूँ और आज भी वही हूँ, कल भी वही रहूँगा। भक्त अपने को संतुष्ट करता है। दुनिया में प्रेम को प्रमाण देना पड़ता है, यहाँ पर अपनी संतुष्टि प्रमाण बनती है, अपना भाव प्रमाण बनता है। ना गुरु हमसे प्रमाण चाहता है, ना हमको सिद्ध करने की आवश्यकता होती है। पर जब अपने अंदर प्रेम आ जाता है तो ऐसे महसूस होता है कि अपने अंदर के वो भाव, अपनी वो संतुष्टि, वही बहुत बड़ा प्रमाण है। बाहर का प्रमाण क्या करेंगे? हर वक्त अंदर वही चिंतन, वही भाव, ये सबसे बड़ा प्रमाण है। याद करना नहीं पड़ता, याद रहता है। भक्ति को प्रवाहित करना नहीं पड़ता, भक्ति का प्रवाह सहज रहता ही है। भगवान को फोटो के सामने जाके नमस्कार नहीं करना पड़ता, हर वक्त अंदर वाला शुक्रानों में और प्रेम में डूबा ही हुआ है। ये प्रमाण तो अपने आप को मिलते रहते हैं, भगवान को क्या प्रमाण दें? सांसारिक प्रेम में और ईश्वरीय प्रेम में यही फर्क है। वहाँ थकान बहुत है, वहाँ प्रेम भी थकाने वाला है। यहाँ प्रेम विश्राम है एक, वहाँ प्रेम में थकावट है क्योंकि झंझट हो जाता है। अब प्रेम हो जाए किसी से तुम्हारा झंझट हो गया, उसको मनाते रहो, उसको समझाते रहो, उसको इन्फॉर्मेशन देते रहो, मैं यहाँ जा रहा हूँ, मैं ये कर रहा हूँ, फिर कुछ उसको पसंद है, कुछ उसको नहीं पसंद है। जब सच बताओ तुम मुझे प्यार करते हो, कितना प्यार करते हो, कितनी सारी बातें। भगवान ने कभी हमसे नहीं पूछा तुम मुझे कितना प्यार करते हो, तुम क्या कर रहे हो। यहाँ थकान नहीं है ना, और जहाँ थकान नहीं है वहाँ समर्पण सहज होता है। और जहाँ थकता है ना इंसान प्रेम में, वहाँ समर्पण में भी बार बार शंका पैदा होती है, तो अंदर ही अंदर हलचल मच जाती है। इस प्रेम में शोर नहीं है, ईश्वर के प्रेम में कोई शोर नहीं है। अच्छा, नया नया प्रेम होता है, अपने अंदर भी गोष्ठियाँ चलती हैं, उसने ये कहा, मैंने ये कहा, मैं मिलूँगा, ये कहूँगा। आगे चल के देखो, प्रेम में आप खोए रहते हो, प्रेम में आप डूबे रहते हो, शब्द माध्यम ही कहाँ बचते हैं, बात ऐसे ही हो जाती है। भगवान को भी कह देते हैं, पढ़ ले रे श्याम अब तो पढ़ ले, दिल का हाल आंखों से, अब तो मेरी आंखें पढ़ ले, मेरे पास बोलने की सामर्थ्य ही नहीं है, शब्द कहाँ से जुटाऊं, बातें कहाँ से लाऊं, शब्दों की आवश्यकता नहीं है, भाव कैच होते हैं। अब DADA BHAGWAN बोलते थे समझो कभी रात को ना देर से आंख खुल गई उनकी, आधी रात को उठ बैठे, एक बजे डेढ़ बजे, अष्टावक्र गीता ले आओ पढ़ेंगे। अब दादा तो अष्टावक्र पढ़ रहे हैं क्योंकि वो पहले सो बैठे हैं, नौ बजे नींद आ गई, आठ बजे नींद आ गई, एक बजे उठ गए। अब बाकी लोग तो अभी सोए थे दस ग्यारह बजे काम वाम ख़त्म करके, तो सब झपकियाँ खाते थे सामने बैठ के, नींद करते थे। दादा बोलते थे कोई बात नहीं, नींद आ रही है इधर ही सो जाओ, मेरे तखत के नीचे पैर कर लो, यहाँ सामने सो जाओ। किसी ने बोला दादा फिर फायदा? बोला मेरे भाव पहुँचेंगे, मेरे वाइब्रेशंस पहुँचेंगे। कल्याण से औरतें आती थीं, दादा इंग्लिश में बोलते थे, तो सब कहते थे दादा ये लोग समझेंगे थोड़े ही आपकी बात। बोला समझेंगे, मेरे वाइब्रेशंस कैच होंगे इनको, मेरे भाव ये लोग पकड़ेंगे। और बताया गीता भगवान ने, बोला जो कल्याण की औरतें आती थीं, गांव था बिल्कुल देहात, इतनी ऊंची ऊंची तो साड़ी पहनती थी, पर वो लोग बोलती थी हमने दादा के पास आके डिटरमिन किया है। बोले हम लोग हैरान होते थे, ये लोग इंग्लिश भी सीख गई हैं, तो शब्दों की आवश्यकता नहीं पड़ी ना। जिसके अंदर भी प्रेम था, श्रद्धा थी, उसको गुरु के शब्द पकड़ने की आवश्यकता नहीं पड़ी। कभी-कभी सत्संग में ही कई लोग उलझ जाते हैं, आज भारी सत्संग था, आज मुश्किल सत्संग था, क्योंकि तुम शब्द पकड़ रहे हो। भाव पकड़ोगे तो एक मिनट में समझ आ जाएगा गुरु कहना क्या चाहता है। यहाँ पर बढ़ाई तो इन चीज़ों की ज़्यादा है ना। जैसे वो एक संत थे, वो संस्कृत में लेक्चर करते थे, तो संस्कृत में वो लेक्चर करें, एक बुजुर्ग बुढ़िया बैठी रहती थी वहाँ, वो इतना झूमती थी, इतना झूमती थी। एक संस्कृत की टीचर भी आया करती थी, वो उसको देखे, बोले इतनी टफ संस्कृत बोल रहे हैं, मुझे समझना ही मुश्किल हो रहा है, मैं तो संस्कृत की टीचर हूँ, और ये बुढ़िया माता को इतना समझ आ रहा है, झूमती है ये तो। आखिर एक दिन सत्संग पूरा हुआ, उसने पकड़ लिया बुढ़िया को, बोला माता जी आपको जितना महात्मा जी कहते हैं सब समझ आ जाता है। बोले भैया ये जो बोलता है तो ब्रह्मा को भी ना समझ आए, तो माता जी आप तो झूमती हैं इतना। बोले मैं जब आके बैठती हूँ तो एक भाव बनता है, ये मेरे भगवान की बात कर रहे हैं, ये मेरे प्रिय और प्रिया की बात कर रहे हैं। प्रिय मेरे कृष्ण हो गए, प्रिया राधा हो गई। बोले जब मैं ये भाव बना के इनके सामने बैठती हूँ ना, ये मेरे प्रिय प्रिया की बात कर रहे हैं, तो मैं झूम उठती हूँ। कुछ भी कह रहे हैं मुझे उससे कोई मतलब नहीं, पर मैं यूं खुश होती हूँ कि मेरे भगवान की कोई बात कर रहे हैं। तो देखो वो भजन से इतना आनंद सत्संग से रोज ले जाती है। और बोला मैं पूरा दिन झूमती हूँ कि मैं तो दो घंटा अपने प्यारे की बातें सुन के आई हूँ। बात एक भी नहीं आती, संस्कृत क्या उसको हिंदी नहीं आती माता जी को, लेकिन अपने भाव से वो इतना आनंद संचरित कर लेती हैं। तो शब्दों की महिमा या पढ़े लिखे होना ये सब थोड़ी ज़रूरी है। मैं हमको शब्द कैच हूँ। अब दादाजी कहते हैं प्लीज़ कैच मी, हम उनके शब्द ध्यान से सुनना चाहते हैं, दादाजी को कैच करना है। दादा के शब्द नहीं कैच करने, दादा जहाँ से बोल रहे हैं वो कैच करना है। इतना भाव से बैठना है कि दादा का भाव समझ आ जाए। बात तो उसमें बनने वाली है, शब्द में बात कहाँ बनने वाली है। बात तो यही है कि जहाँ स्नेह उत्पन्न हुआ वहाँ शब्द वैसे ही नहीं चाहिए। अच्छा, अभी हम भजन गाते हैं, समझो किसी भजन में आपको बहुत रस आ जाता है, तो आपको पता भी नहीं होता आपकी ताली भी लय में बज रही है कि नहीं, आपको पता भी नहीं होता आपका सिर झूम रहा है, आप पूरे झूम रहे हो। कई बार शब्द भी कानों से परे हैं, आप बस खो गए। शब्द थोड़ी झुमा सकते हैं किसी को। कितना ही अच्छा शब्द हो भजन का, वो आपको झूमने पे मजबूर नहीं कर सकता। पर जब आपका भाव बन जाता है, आप शब्दों से भी परे चले जाते हो, झूमते तो आप तब हो। अभी आपने ध्यान से किसी का भजन सुनना है, आप ऐसे आंखें गड़ा के यूं यूं करके सुनते हो, उसमें आपकी बुद्धि संतुष्ट हो रही है क्योंकि आप शब्द कैच कर रहे हो। फिर आप उठ के बोलते हो भजन बड़ा अच्छा था, शब्द बड़े अच्छे थे, बड़े प्यारा भाव बनाया तुमने, और मेरे भावों को लग रहा है शब्द दे दिया तुमने। जब उन शब्दों ने अपने आप को मिटा के आपको भाव आनंद दिया होगा, तब तो आपने कहा ना मेरे भावों को शब्द दे दिए तुमने। शब्द भी अपने को मिटा देते हैं। भगवान की दरबार में सब मिटते हैं, शब्द भी मिटाते हैं अपने को, तब तो हमें आनंद देते हैं।
शब्दों से हम अशब्दी की तरफ जाते हैं। शब्द के इस पेड़ पे भाव के फल लग जाते हैं। गुरु के शब्द हैं, रूहानी शब्द हैं, इस पे रूहानी भाव के फल लगते हैं। वही तो हम आनंदित होते हैं सुन के। अब आपने कहा मैं सुन के आनंदित हुआ, जो सुना वो पच गया तो आनंद दिया उसने। भजन पचना चाहिए, बचना नहीं चाहिए। भजन बचा मना तेरा अहंकार बचा, भजन पचा मना तेरा अहंकार भी वलीन हुआ। अभी भोजन आपने खाया, अगर वो भोजन याद रहता है, बार बार अपनी याद दिलाए, किस दिन कोई भारी चीज खा लो, वो अपनी याद दिलाता है, डकार आती है ना, वो याद दिलाता है, अरे है आज पकोड़े खा लिए, आज फलानी चीज खा ली, मलाई कोफ्ता खा लिया, भारी हो गया ना, पचा नहीं तो वो याद दिलाता है। जो पच गया और कोई पूछ ले क्या खाया था, क्या खाया आज मैंने, क्या खाया, देर लगती है याद करने में। जो पच गया वो ताकत बन गया, जो पचा नहीं वो कूड़ा हो गया, वो बदबू उठाएगा, वो गंदगी बनेगा जाके। इसी तरह से शब्द पचना चाहिए, पच जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता आपको गुरु का शब्द याद है कि नहीं, लेकिन आप इतना ध्यान दो आप भाव विभोर होके उठे कि नहीं, वो इंपॉर्टेंट है। मीरा ने जितने भजन गाए पता नहीं उसको फिर याद रहे या नहीं, सुनने वालों ने लिख लिए होंगे किसी ने, मीरा ने कहाँ लिख के रखे होंगे, लेकिन वो भाव विभोर हो गई, वो मगन हो गई, वो मस्त हो गई। क्या फर्क पड़ता है इससे? अब भजन एक गाने बैठो आप, मेरे श्याम दा होवे दीदार, अब वो गाते गाते मेरे यार दा होवे दीदार, प्रीतम दा होए दीदार, पता नहीं कहाँ चला जाता है। भाव जो उठा दे उठा दे, बाद में हम ये नहीं याद करते मैंने ये शब्द गाया, ये शब्द गाया, वो जो रस पिया होता है वो मेरे साथ रह जाता है, वो आनंद मेरे साथ हो जाता है, फिर हम उस नशे में रहते हैं। अब राम तीर्थ की बात नहीं आती कि स्वामी राम तीर्थ ने देखा था एक बुजुर्ग उल्टी गीता लेके और छाती से लगा के बैठा बहुत भीग रहा था।
उन्होंने बोला आप गीता पढ़नी जानते हैं? बोला नहीं, मैं तो काला अक्षर भैंस बराबर, एक शब्द नहीं पढ़ना आता मुझे तो। उन्होंने बोला आपने तो किताब भी उल्टी पकड़ी है। बोला मैं तो बता ही रहा हूँ, मुझे सीधा उल्टा अक्षर भी नहीं पता चलता, उल्टी पकड़ ली होगी। तो आप इतने भीग कैसे रहे हो फिर? बोला गीता हाथ में लेते ही ना मेरे अंदर भाव आ जाता है, ये मेरे प्यारे के शब्द हैं, मेरे भगवान के मुख से निकले शब्द हैं, बस मुझे तो उससे ही समाधि लग जाती है। मुझे पता ही नहीं चलता गीता सीधी कैसी होती है, उल्टी कैसी होती है, मैं तो एक शब्द नहीं पढ़ सकता इसका। लेकिन जहां ये विचार आ जाता है, भाव बनता है, तभी बोला यहां पर भाव के सौदे होते हैं, श्रद्धा के सौदे होते हैं, इंपॉर्टेंट भावनाएं होती हैं, बाहर का कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। अच्छा आप खुद देखो, प्यार से दी हुई गाली, अगर कोई प्यार में आके गाली भी दे दे, वो गाली भी प्यारी लगती है, है ना। भगवान कभी किसी को रन कह देते थे तो कोई बुरा नहीं लगता था किसी को, सब हंस देते थे। प्यार से दी हुई गाली भी प्यारी, और दिखावे की प्रशंसा वो पीड़ा दे जाती है। अनुभव करो, कोई दिखावे की प्रशंसा करे, अंदर उसके मन में सांप लौट रहे हों, बाहर से प्रशंसा करे, वो पीड़ा देती है कि ड्रामा कर गया फलाना आके। देखते नहीं कईयों के घरों में कोई दुख सुख हुआ, फंक्शन हुआ, कोई आ गए, बड़ा अच्छा फंक्शन किया, बड़ा अच्छा किया, ऐसा किया, तारीफ कर गए, घर जाके बातें बनाते हैं, क्यों किया, नहीं करना चाहिए था, ये वो, दस तरह की बकवास। जितना नीचा स्तर, जितना गंदी सोच किसकी, उतनी गंदी बात कर लेगा। तो ऐसी प्रशंसा भी पीड़ा देती है ना, ऐसे व्यक्ति का आना भी पीड़ा देता है। और हम सोचते हैं कोशिश करें अगली बार से ऐसे व्यक्ति को ना ही बुलाएं। दिखावे की प्रशंसा करता है, अंदर जाके दूसरी दूसरी बातें करता है, आ तो जाएगा बाहर से। अब कई सत्संगी होशियार हो जाते हैं, बाहर से आ तो जाएंगे किसी भी फंक्शन में, फिर ज्ञान तो ये नहीं कहता, ज्ञान तो, तो ऐसा मन करता है ना आगे से इनको इन्वॉल्व ना करो, ज़्यादा बेहतर है। तो पीड़ा देती है ना वो प्रशंसा, जो अगले ने दिखावे के लिए प्रशंसा की, आ गया इन्वॉल्व, प्रशंसा और मुंह से ना करे, आ ही गया, भाई आ गया तो मतलब खुश होके आया, तो इससे बेहतर था ना आता। तो दिखावे वाली प्रशंसा पीड़ा रूप है, अगले को पीड़ा पहुंचेगी, खुशी नहीं होगी। कभी-कभी देखो कोई व्यक्ति आ भी जाए, उसके आने से भी खुशी नहीं होती, अंदर वाला याद ही नहीं करना चाहता कि वो व्यक्ति आया भी था। तो समझ आता है ना उसका भाव इतना दूषित था। और कोई नहीं पहुंचा, दूर से ही उसने आशीर्वाद दिया, प्यार दिया, याद ही किया हमें, तो हम बड़े खुश हो जाते हैं कि अगले व्यक्ति ने इतना प्रेम से हमको याद किया, अगले व्यक्ति ने इतना हमारे लिए भाव रखा। तो शब्द या चेष्टा, इससे ज्यादा भाव की महिमा हुई। भाई एक शब्द बोल रहा है कोई या कोई चेष्टा कर रहा है, उससे भी ऊपर भाव सर्वोपरि है ना। भाव होना चाहिए, शब्द या चेष्टा का कोई महत्व ही नहीं है। ना करो, ना बोलो शब्द, ना बोलो चेष्टा। अभी समझो किसी के बर्थडे पे हम गए, हमने हैप्पी बर्थडे नहीं बोला मुंह से, पर हमने बढ़ के उसको केक कटवाया, केक खिलाया, प्यार किया, आशीर्वाद दिया। अब वो एक हैप्पी बर्थडे शब्द का मोहताज थोड़ी है, भाव सर्वोपरि हुआ ना। शादी में कोई आया, शगुन का लिफाफा महत्वपूर्ण नहीं है, पर अगला अपनेपन से आया, काम किया, चार लोगों को मिला जुला, खुशी प्रकट की, नाचा गाया, तो लिफाफे के मोहताज तो कोई भी नहीं है। लिफाफा थोड़ी गिनते हैं कितने का लिफाफा दिया किसी ने। हम ये देखते हैं अगले का प्यार, अगले का भाव किस प्रकार का था। बाहरी चीज का कोई मूल्य ही नहीं है, कोई भी मूल्य नहीं है। अभी कोई दूर शहर रहता है, समझो वो एक कार्ड ही भेज देता है, एक बुके ही बुक करा के भेज देता है, महत्व किसका है? उसके प्यार का महत्व है, चीज का महत्व नहीं है। चाहे एक रोज बड भेज दे कोई, अरे उसको याद रहा क्या, दो रुपए वाला कार्ड भेज दे, चाहे फ्री की कॉल कर दे, चलो आजकल आउटगोइंग भी फ्री है, कॉल कर दे। लेकिन हम किस चीज की वैल्यू करते हैं? अगले के भाव की। और कोई दिखावा तो बहुत बड़ा करे और अंदर कालख रखे अपने मन में, तो ऐसे व्यक्ति का प्यार कबूल करने का भी मन नहीं करता। प्रशंसा भी उसकी पीड़ा पहुंचाती है, क्योंकि उसके मन में कपट है, उसके मन में खोट है। बाहर दिखावा अच्छा कर रहा है, यही तो दोष सब करते आए। अब भक्ति में दोष कैसे आ गए, ईश्वरीय प्रेम में दोष कैसे आ गए कि कर दिखावा भक्ति का, ओढ़े चादर उजलिया, अंतर मन साफ किया ना, <clears throat> बाहर मांझी गागरिया। यही तो गलती हुई ना हर एक से कि भक्ति का दिखावा करने में सोचा भगवान राजी हो जाएंगे, भाई भगवान के लिए सोने की बांसुरी बनवाएं, सोने का मुकुट बनवाएं, एसी लगवाएं, भगवान राजी हो गए। वो तो जा बैठे राधा के घर, वो तो जाते हैं कुब्जा के पास, वो तो आशीर्वाद देते हैं सुखिया मालिन को, वो तो मुंह चाटते हैं उस ग्वाले का जिसके घर में एक रोटी भी नहीं थी लाने के लिए, खट्टी छाछ थी। सोच के देखो, भगवान किसको महत्व देते हैं? भाव को। हम दुनिया को दिखाने के चक्कर में फंस जाते हैं और सोचते हैं भगवान भी इम्प्रेस हो गए होंगे। भगवान कहाँ से इम्प्रेस होंगे? भगवान भावना से इम्प्रेस होते हैं। अब जब किसी को अंदरूनी किसी चीज़ की खुशी होती है तो बाहर भी वो खुशी छलक जाती है, चेहरा तो बोलता ही है। अब आप कहीं बड़ी खुशी से जा रहे हो तो आपका ड्रेसिंग सेंस भी बता देता है कि बड़ी खुशी से जा रहे हो, और कहीं फॉर्मेलिटी पूरी करने जा रहे हो तो क्या होता है, आपको कोई कह भी दे अरे ऐसे क्यों बन के आ गई, फॉर्मेलिटी पूरी करनी थी, एक बुलाया था, ना आते तो फिर अच्छा ना लगता। पता चल जाता है जो भीतर होता है वो बाहर आता ही आता है। ऐसा हो सकता है जो भीतर हो वो बाहर ना आए। मन के खिड़कियां दरवाजे खूब सारे हैं, कहीं ना कहीं से इंसान का प्यार भी बोलता है, इंसान का द्वेष भी बोलता है, इंसान का राग भी बोलता है, सारे बोलते हैं। भावों को भगवान ने ज़बान नहीं दी, पर भावों की अपनी ज़बान तो है ही। हर जगह तो शब्द से दुनिया में भी काम नहीं हो रहा, हो रहा है क्या? आप कहीं खुशी से नहीं जा रहे, आप वहाँ थोड़ी बोल आते हो मैं खुशी से नहीं आया। वहाँ तो ऐसे ज़बरदस्ती की नकली मुस्कुराहट, गिफ्ट हाथ में हो आते हो। शब्द तो वहाँ भी नहीं इस्तेमाल हो रहा है।
पर आपको लगा मैं नाटक अच्छा कराया, अगले लोग समझ गए दिखावा करने आया था, देखा कैसे बन के आया था, देखा दो मिनट रुका नहीं, देखा खाना भी नहीं खाया। अगला समझ जाता है तुम्हारे भाव को। जरूरी थोड़ी है कोई बाहर से, हम दुनिया में भी नहीं कह रहे कुछ किसी को। शादी ब्याह में देखते नहीं, फलाना आया था, हस्बैंड कहेगा फलाना भी आया था, अब वाइफ कहेगी मैंने तो नहीं देखा, शायद ना वो बस सगन पकड़ा के चले गए, खाना ही नहीं खाया उन्होंने। पता लग गया कि फॉर्मेलिटी करने आए थे, बोल तो कुछ नहीं गए, नाराजगी तो नहीं दिखा गए। अच्छा, कोई व्यक्ति बड़ी प्रसन्नता से आया, अब वो भी नहीं कहता देख मैंने ना बीस हजार वाली साड़ी पहनी आज तेरे घर आने के लिए, ये भी नहीं कहा। लेकिन उसको देख के हमें पता चल गया भाई ये हमारी खुशी में कितना खुश है, ये हमारे प्रेम से कितना बंधा हुआ है, या इसके अंदर हमारे लिए कितना प्रेम है। शब्द तो वहाँ भी ज़्यादा इस्तेमाल नहीं हो रहे हैं, शब्द थोड़ी इस्तेमाल हो रहे हैं। अब किसी के घर में चलो दुख सुख हो गया, माँ मर गई, बाप मर गया, बच्चे की शादी आ गई आगे, अब बोलता तो वहाँ भी कोई नहीं है, ले एक महीना नहीं हुआ बाप को मरे, शादी कर रहे हैं, फिर शादी में आके भी सौ चीज़ें देख जाएंगे, बोलता तो कोई नहीं है। लेकिन वो जो अंदर की उनकी कुड़ कुड़, जलन, ईर्ष्या, वो पता लग जाती है। तो ऐसा दिखावा गाली लगता है। जब कोई ऐसा दिखावा करता है कि अंदर और रखे बाहर और रखे, वो पीड़ा ज्यादा दे के जाता है। तो इसका मतलब भाव सर्वोपरि हुए ना, चेष्टा या शब्द की बात नहीं है, बात है भाव की। आपका भाव कैसा है, भगवान किस पे रीझे, भावों पे रीझे। अब कर्मा दातुन करते हुए खिचड़ी बना रही है, भगवान किस पे रीझे, उसके भाव पे, क्रिया पे थोड़ी रीझे। अच्छा, शबरी के भाव पे रीझे, क्रिया पे रीझे कि झूठे बेर खिला रही है ऐसा। लक्ष्मण जी चले गए क्रिया में, क्रिया में गए तो ना प्रभु की लीला देख पाए, ना भक्त की लीला देख पाए, भक्त का भाव पढ़ नहीं पाए, उनकी भक्त वत्सलता देख ना पाए। सामने होते हुए भी दृश्य वो जल हो गया, क्योंकि अपने क्रोध में भर गए, वो गया, काम खराब हो गया। भगवान, भगवान भक्त वत्सलता प्रकट करने पे मजबूर हो गए, क्योंकि भक्त का भाव इतना प्यारा है। राम किस में खोए हैं? शबरी में खोए हैं, शबरी के प्यार में खोए हैं, शबरी के भाव में खोए हैं। शबरी कहाँ खोई है? वो अपने प्यारे की कृपा पे खोई है, उनके प्रेम में खोई है। आज उसकी आस पूरी हुई है। इतनी अनुपम लीला, लक्ष्मण जी वंचित हो गए।
अनुपम लीला थी भक्त भगवान की, पर अंदर के एक भाव ने काम खराब कर दिया सारा। केवट को भी देखा लक्ष्मण जी ने और अपने ही अहंकार के कारण काम खराब कर लिया सारा। वहां पर तो इतनी प्यारी लीला हो रही है, भक्त तरह तरह से भगवान को रिझा रहा है, युक्ति से सिर पे हाथ रखवा रहा है, युक्ति से नाव में घुमाता जा रहा है, ऐंठ ऐंठ के ले जाता है, लास्ट में उतराई नहीं लेता उनसे। इतनी लीला जो आज भी हम लोग बैठ के आपस में चर्चा करें बहुत आनंद देगी। लक्ष्मण जी को आनंद ही नहीं दे पाई क्योंकि वो अपने ही किसी भाव में खोए हुए हैं। तो ये भी देखना पड़ेगा कि चेष्टा में गए, शब्द में गए तो भाव से खाली हो जाएंगे। भगवान चेष्टा में ही तो नहीं जा रहे किसी की, न शब्द में जा रहे हैं न चेष्टा में जा रहे हैं, वो तो भाव में जा रहे हैं। जाकी रही मन भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। जिसकी जैसी भावना है भगवान उसको वैसा दर्शन देते हैं। कोई साकार रूप को प्यार करता है उसको साकार रूप में मिलते हैं। कोई मेरे साथ उत्सव मनाना चाहता है उसको उत्सव में भी बुलाते हैं, रास में भी बुलाते हैं। कोई संतुष्ट बैठा है अपनी मैं में, ठीक है भाई, कुकर शुकर आदि नीच योनियों में भी मैं ही धकेल देता हूँ, जाओ तो वहीं के योग्य है तो वहीं बैठ। तो भाव ही तो आकर्षित करता है भगवान को, शब्द किसका आकर्षित करता है? शब्द तो कोई भी बोले। अब नानक जी ने ये नहीं कहा जब बोला कि आपने गद्दी लहणा को क्यों दी, उन्होंने ये नहीं कहा ये मेरे को पार ब्रह्म परमेश्वर कहता था, उन्होंने कहा ये मेरे को पार ब्रह्म परमेश्वर जानता था। मुंह से तो एक बार नहीं बोला लहणा जी ने, कहीं आया है लहणा जी ने उनको शब्द बोला हो पार ब्रह्म परमेश्वर, मेरे पार ब्रह्म परमेश्वर, वो अंदर से जानता था। अब ऐसा शब्द कई लोग बोल सकते हैं, कई अपने गुरुओं को लिखते होंगे, कई अपने गुरु को कह भी देते होंगे आप तो मेरे पार ब्रह्म परमेश्वर, लेकिन गुरु फिर देखता है मेरे को जानता भी है पार ब्रह्म परमेश्वर, खाली जबान का सौदा बना रखा है। अंतर ये भी है, कहने को तो तुम कुछ भी कह दो गुरु को, विष्णु जी की आरती कर दो गुरु के आगे, वो जग शयनम और क्या क्या कह दो, लेकिन जानते हो इंपॉर्टेंस उसकी हुई, शब्द की तो नहीं हुई।
अब क्रिया की भी, चेष्टा की भी क्या इंपॉर्टेंस। भाई हमने जरा सा चरणामृत बनाया, भोग लगा दिया, बाकी संगत पी गई। अब तुम एक बात सोचो, भगवान कोई बीमार है, उनको ग्लूकोज चढ़ रहा है, उस टाइम देते हैं ना चम्मच से पानी ऐसे, डॉक्टर कहता है थोड़े से होठ गीले कर दो, अदरवाइज तो बंदा पूरा गिलास ठीक से पिएगा पानी। तो ये चेष्टा खाली हम अपने मन की संतुष्टि के लिए कर रहे हैं, बाहरी थोड़ी, अपने मन की संतुष्टि कर रहे हैं। अपना अपना भाव, अपना अपना प्यार, इंपॉर्टेंस उसकी हो जाती है। अच्छा, हम ये नहीं कहते कहीं कहीं पर चेष्टाएं भी अच्छी होती हैं, भाव सहित होती हैं। अब भगवान का एक बार था प्रकटीकरण दिवस, हमको बोला यहीं सत्संग पंजाबी बाग में रख लो और इस बार तुम रुक जाओ, तुम नहीं आना। अजीब लगा कि हमेशा तो जाते ही थे। हमने कहा अब एक बात आप और अलाउ करिए। फिर बोले क्या? हम लोग यहाँ पे प्रसाद करेंगे, केक वेक तो नहीं काटेंगे, लेकिन प्रसाद हम करेंगे, भजन हम लोग गाएंगे, उत्सव हम मनाएंगे। फिर हमें उत्सव तो मनाने दो ना। दो मिनट तो चुप हो गए। फिर बोला अच्छा उत्सव तुम हमेशा मनाना। तो आज दिन तक फिर वो उत्सव चलता ही आ रहा है। हम कभी यहाँ नहीं भी होते थे तो भी अच्छे से प्रसाद होता था, सब होता था। अब वो प्रेम में आके हो गया ना। जैसे कई लोगों को अभी आने को नहीं मिला, अब किसी ने कहा हमने अपने घर में ही केक बनाया, किसी ने कहा हमने अच्छा खाना बनाया, किसी ने बोला हम याद कर। अब कोई रोता रहा, कोई उत्सव मनाता रहा। अब भाव दोनों का है, चेष्टा कोई भी हो गई। अब हमको भी चेष्टा याद करने की आवश्यकता नहीं कि हम बोलें फोटो भेजो, बड़ा केक था छोटा केक था, तुम सब घर वालों ने काटा कि तूने अकेले काटा। चेष्टा में जाने की जरूरत नहीं है। जरूरत क्या है? अगले का भाव प्रधान है। मेन जो बात समझने वाली है वो ये है कि अगले का भाव। अच्छा, भावों को अगर समझते जाओ फिर बात भगवान की भी सही समझ में आती है। अगर हमें भाव ना समझ में आए तो भगवान की बात भी हम नहीं समझ सकते हैं। आप देखो भगवान की लीला ही है।
एक विचार करो, जिनका ध्यान करने से, जिनका सुमिरन करने से इंसान देह अध्यास से मुक्त हो जाता है, काम क्रोध आदि विकारों से छूट जाता है, तो कोई भी लीला उनकी लीला दर्शन से पहले अगर ये बात समझ आ जाए, भाव ऐसा हो जाए, तो पता चलेगा कि जब उनके सुमिरन मात्र से हम इन चीजों से छूटते हैं तो क्या वो इनके अधीन होंगे। और अपना हृदय तैयार ना हो, भाव ना हो, फिर क्या तमाशा होता है कि लीला तो सुनाई जाए तुम्हें भगवान कृष्ण की, राधा की, और तुम उस लीला को ऐसे देखो जैसे पिक्चर का हीरो हीरोइन की लीला देखो। हृदय तैयार किससे होता है? हृदय भाव से तैयार होता है ना। हृदय तैयार करना क्या है? भाव प्रकट करना। जब तक हृदय में ऐसा भाव प्रकट ना हो, अब क्योंकि जब भगवान अवतार धारण करते हैं, मनुष्य लीला करते हैं, तो आंख है ना कर्म बहुत तरह के देखती है, ये बहुत तरह की बातें सोचती है बुद्धि हमारी, मन हमारा कई संकल्प विकल्प करता है। सबसे पहले भाव से हृदय को तैयार करना चाहिए, और सबसे अच्छी तैयारी यही है। भगवान ने जो कहा, मैंने स्त्री का मुख नहीं देखा, लीलाएं सुनो तो राधा के साथ झूले में बैठे हैं, वो कहते हैं मैं अभोक्ता हूं और ऐसे तो लूट लूट के माखन खा रहे हैं। बड़ी सारी शंकाएं पैदा होती हैं अगर केवल लीला पे जाओ। पर जब भाव से हृदय को तैयार करो तो प्रेम का रूप ही दूसरा समझ आता है। जब सोच अपनी गंदी है तो भगवान की लीला भी कहां पल्ले पड़ेगी। अपनी सोच पवित्र हो तो भगवान की लीला भी समझ आनी शुरू होती है। अब सोचो, जिन कृष्ण का नाम लेके शुकदेव मुनि आजीवन ब्रह्मचारी रहे, गोपियां स्नान कर रही हैं, ऐसे निकल गए जैसे लाहौती फकीर ने कुछ देखा ही नहीं। सो छोरियों मारे निछाल तो भी लाहौती लंघे व्या। अब ऐसी स्थिति होती है जिनका नाम मात्र लेने से क्या वो काम क्रोध के अधीन होंगे?
जिस शुकदेव मुनि का अंतिम वस्त्र भी गिर जाता है उनको याद करने मात्र से, और उसको होश नहीं रहता, क्या वो विकारों के अधीन होंगे? और जब भाव से हम हृदय तैयार करते हैं ना, लीला भी समझ पाते हैं, लीला से रस भी ले पाते हैं, शंका से भी रहित रहते हैं, और कभी लीला को कॉपी करने की कोशिश भी नहीं करते हैं। मूर्ख आदमी होगा जो भाव से रहित है, वो लीला को समझ ही नहीं पाएगा, वो कहाँ समझेगा? वो तो अपनी जड़ता के अधीन ही रह जाएगा और तो कुछ कर नहीं पाएगा। भाई समझो, आज हम लोगों के पास ही कोई दुख सुख होता है, लेकिन हर चीज ज्यों की त्यों चलती रहती है। अब भाव वाला तो ये देखेगा कि देखो संसार में रह के ये लोग उपराम बैठे हैं। भाव वाला तो ये देखेगा, सीखेगा, समझेगा, चढ़ने की कोशिश करेगा, प्रश्न उत्तर करेगा कि हम ऐसे निर्लेप कैसे हो सकते हैं। भाव वाला तो ये सोचेगा। जो भाव से रहते हैं वो फिर किसी भी तरफ मुड़ सकता है, वो उसकी जितनी गंदी सोच होगी, नीची सोच होगी, क्योंकि बिना भाव के देख रहा है। तभी तो सबको मना करते हैं मत उठा के लाओ घर के लोगों को भी, खास तौर पे किसी वार त्योहार के दिन, क्योंकि अगला क्या देखेगा, बाहर की पोशाक देखेगा, बाहर की चीजें देखेगा, समझने वाली चीज तो उसको समझ आएगी नहीं। वो सोचेगा मैं शायद ज्यादा शोकाकुल हूं, ये तो खुश हैं। अब उसको क्या पता लक्ष्मी जी के पैर दबाने से कृष्ण जी खुश हैं या अपने गीता वाले ज्ञान से आनंद में। देखने में तो यही आ रहा है, लक्ष्मी जी कोई भ्रम हो गया, मैं सारा दिन पैर दबाती हूँ इसीलिए भगवान खुश रहते हैं। वो ये सोच रही है भगवान मंद मंद मुस्कुरा रहे हैं, मेरी सेवा से प्रसन्न है। और ज़्यादा अहंकार उछला तो पूछ ही लिया, भगवान आप मेरी सेवा से आनंद में हैं? बोला ना, तू ना करे, कल तेरे भक्त बुलाएं चली जाए, मैं तो अपने गीता के ज्ञान से आनंद में हूं।
अब एवड ऊंचा होए कोई, तिस ऊंचे को जाने सोई। कोई ऊंचा होगा तो ऊंचे भगवान को समझ पाएगा। जो खुद देह के स्तर पे बैठा है वो वही शब्दों की गोष्ठी लगा के बैठ जाएगा, कहानियां जोड़ के बैठ जाएगा। अब ये भी तो हम कहते हैं एक मिनट पहले की बात भुला दो, ये भी तो हम कहते हैं अशोक रहना तेरा धर्म है, ये भी तो हम कहते हैं जनक का एक पांव गरम तेल के कढ़ाई में एक सुंदर स्त्रियों की गोद में वो आनंद में बैठा है। अब बोलता है, ज्ञानी का जीवन बोलता है, ज्ञानी का आचरण बोलता है, ज्ञानी का आदर्श बोलता है कि ना उसके पास शादी की रीत ना गमी की रीत, शादी गमी की रीत नहीं उसके पास तो मातम और शहनाइयाँ इकट्ठे बजते हैं। ब्रह्मज्ञानी के घर में शादी है, वो अंदर कफन सी रहा है। पल्ले पड़े तब ना, क्योंकि भाव से हृदय तैयार ही नहीं है। हृदय तो कचरे से लिप्त है, हृदय भाव से तैयार हो तो समझ आए, वरना तो ज्ञानी की भी स्थिति समझ नहीं आ सकती है। इंसान प्रश्न चिन्ह लगा के बैठा रहेगा। और कभी-कभी तो हम सोचते हैं कि इंसान ना इधर से सेटिस्फाइड ना उधर से, जिसके पास भाव नहीं है कहीं से संतुष्ट नहीं। भगवान बोलते थे समझो हमारे पास कोई दुख सुख हो जाए हम तुम लोगों की तरह बैठ जाएं, फिर कहेंगे देखो असर तो हुआ ना, अपने वालों पे आती है तो होता ही है, कहने की बातें हैं। अच्छा चलो भाई हमने कुछ नहीं किया ऐसा, फिर हम खुश हैं, फिर हम जो आ रहा है सामने वही कर रहे हैं, कोई वार त्योहार आ रहा है वो भी मना रहे हैं, फिर फिर कहेंगे लो इन लोगों को कोई फर्क ही नहीं पड़ा, प्रेम ही खत्म हो जाता है क्या सत्संग से, फिर तुम्हारा दिमाग वहां चलने लगेगा, क्योंकि भाव से हृदय तैयार ही नहीं है। किसी का हृदय भाव से तैयार हो तो समझ भी पाए कुछ। जब हृदय भाव से तैयार नहीं, इंसान उधर से भी बोलेगा उधर से भी बोलेगा, तो ऐसों के लिए लगता है इनको बोलने दो। तब संतों ने बोला हाथी चले बाजार में भौंकन कुत्ते हजार, संतन को दुर्भाव नहीं जो निंदे संसार। तभी उसने संत ने लेके राख एक मुट्ठी प्रशंसा करने वालों के मुंह में, एक निंदा करने वालों के मुंह में, क्योंकि मैं जो हूं उसको कोई समझा ही नहीं। दादाजी बोलते थे ना मैं मिस्टर ना मैं मिसेज, मैं हूं मिस्ट्री। अब किसको समझ में आए? अब भगवान राम को भी बोला गया, उनकी मां ने ही बोला कि तूने सीता को निकाल के अच्छा नहीं किया।
क्या प्रजा के कहने से तुम भी चलोगे? राम जी ने कहा देखो भाई सीधी बात है, राम की पत्नी सीता हो सकती है, लेकिन राजा राम तो प्रजा से ही है ना, तो उसकी महारानी का फैसला भी प्रजा से होगा। अब ये फर्क है। हमसे किसी ने पूछा, हमने उसको यही बोला, हमारा जीवन पर्सनल थोड़ी है, हमारी लाइफ सबकी है, गुरु ने सबको डिवोट करा दी है लाइफ। तुम तो ये बोलते हो तुम डिवोट हुए, हम कहते हैं गुरु ने अपने को डिवोट करा के हमें सबको डिवोट करा दिया। अब सबकी खुशी के लिए जियो, सबके प्यार के लिए जियो, सबको आनंद देने के लिए जियो, हमारा अपने जीवन पे अधिकार ही नहीं है। अब ये समझ में भी तो आए ना बात, भाव होना चाहिए। ये बातें नहीं कैच होती, जड़ बुद्धि लोगों को ये बातें नहीं कैच हो सकती हैं। क्यों बोला निर्लेप संसार में रहते हुए न्यारा, कभी नाव का मिसाल दिया, कभी किसका दिया, तो समझ भी तो आए किसी को, भाव होगा तो समझेगा ना। तुम करके दिखा दो, चलो तुम बड़े सियाणे हो, तुम करके दिखा दो, तुम्हारे अंदर हिम्मत ही नहीं, तुम्हारे अंदर शक्ति ही नहीं है, तुम्हारे अंदर खाली बकवास करने की बातें हैं बस, वो कर सकते हो, उल्टी सीधी बातें, और तुम्हारे अंदर निश्चय विश्चय कोई नहीं है। तुम जगत को सत मानते हो, तुम रिश्तों को सच मानते हो, उन चक्करों में पड़ते हो। हमारे पास वो चक्कर ही नहीं। हमको बोला डैडी के टाइम पगड़ी, उनका पगड़ी कैसी? पगड़ी गुरु ने एक रख दी है सिर पे, दूसरी पगड़ी की गुंजाइश नहीं, पगड़ी पे पगड़ी कोई नहीं पहनता, शांति से बैठ जाओ सब। ये तो एक बाहरी जो रस्म था जरूरी वाला, ठीक है, जो करना था वो कर दिया, बाकी तो गुरु ने निश्चय कराया तो मेरे बच्चे, I am son of God, देव के स्तर की बातें ही गुरु ने खत्म कर दी। तो अगर तुम्हारा हृदय भाव से तैयार नहीं तो तुम्हें लीला अगर राधा कृष्ण की भी सुनाई ना, तो तुम समझोगे ये कोई पिक्चर के नायक नायिका हैं, वैसी दृष्टि बना लोगे, वैसी पिक्चराइजेशन कर लोगे, वैसा देखना शुरू कर दोगे, क्योंकि तुम्हारा भाव तैयार ही नहीं। और जब भाव तैयार होता है तो क्या होता है, बात हम सुनते हैं राधा कृष्ण की, जुड़ते हैं हम जाके अपने प्यारे से, और समझ में आ जाता है कि उस समय कितने पवित्र भावों का उद्गम होता है। जब भक्त भगवान का संगम होता है, कितने पवित्र भावों का उद्गम होता है।
वो तब समझ में आता है। समझ में आज अपने को आता है, हमने कभी गुरु को देह दृष्टि से ही नहीं देखा। तो बाहर की हर क्रिया ने वात्सल्य दिया, बाहर की हर क्रिया ने एक पवित्र भाव पैदा किया, चाहे उन्होंने गले भी लगाया। उनकी दृष्टि की तो हम बात ही क्या करें, उनको तो अपने आप के सिवाय कोई दिखाई नहीं कभी। गले मिला हूं मैं खुद ही खुद से, उनकी तो हालत ही है। पर अपने आप को भी विचार करो, उनके सामने जाते ही अपने आप ही भूल जाता था, उनको ही कभी देह दृष्टि से नहीं देख पाए, क्योंकि अपना आप ही भूल जाता था। कितनी बड़ी एज होने के बाद भी उनके सामने जाके कभी नहीं लगा हम बड़े हो गए हैं, ऐसे ही लगा हम वही छोटे बच्चे हैं, वैसे ही हंसें, वैसे ही बोलें, वैसे ही बातें करें। अंतर हो गया। तो जब हम देह दृष्टि से खुद ही नहीं देख पाए तो उस समय जो भी घटित हुआ होगा, कभी उनका हाथ पकड़ के चले होंगे, कभी उन्होंने प्यार किया होगा, कुछ भी हुआ, वो सब एक पवित्रता की बात थी ना, दैहिक स्तर की तो बात ही नहीं थी। अब जब अपना हृदय भाव से तैयार होता है तो समझ में आती है भगवान की लीला क्या रही होगी, तब समझ में आता है। और बड़ी बात नहीं, जब चीजों को शब्द दिए जाते हैं ना, वो और ही कुछ हो जाते हैं। शब्दों में बांधते ही भावों की पवित्रता भंग होती है। सच को ही शब्दों में बांधो झूठ बन जाता है वो। अब राधा ने कहा होगा मैंने भगवान के संग प्रेम के झूले झूले, लोगों ने झूला बना के राधा कृष्ण दोनों डाल दिए, ये दोनों झूले खाओ। शब्दों से पिक्चराइज करना चीजों को और किस भाव से कहा गया, दोनों में अंतर है। अब बात हम भी करते हैं, लेकिन हमारे अंदर कभी पिक्चराइजेशन झूले की नहीं आती, क्योंकि कहते तो हम लोग भी हैं भगवान के साथ प्रेम की पींगें झूली हैं, लेकिन पता है बाहरी झूले में नहीं बैठे, ये अपने भाव को एक शब्द दिया। बाहरी झूले में थोड़ी बैठे उनके संग ऐसे कभी, भाव को एक शब्द दे दिया, ये फर्क हो जाता है।
अभी समझो हम हरिद्वार किसी को लेके चलें, हम खड़े हैं सामने, अचानक किसी का पाँव फिसलने लगा, हमने जाके उसका हाथ पकड़ लिया और हमने कहा अच्छा आप नहा चुके? नहीं नहीं एक डुबकी लगानी, अच्छा लगा लो, हम हाथ पकड़े हैं आपका, चलो नहा के बाहर आ गया। अब अगला आके बोले मेरे को तो उन्होंने हाथ पकड़ के डुबकी लगवाई, वो उसका भाव है वो सरस हो गया। अब सोचने वाला सोचे क्या इन्होंने जाके वहां सबके हाथ पकड़ के डुबकियां लगवाई होंगी, मैं भी जाके लगाऊंगा, कोई नकल से ही चल पड़े। तो बात को जब कहा जाता है, भाव को शब्दों का सहारा देते ही ना बात गड़बड़ हो जाती है। वॉकर उठा लो, वैसाखियां उठा लो, चाल बिगड़ जाती है। अपनी चाल फिर भी ठीक है, बस चलते तक लगता है किसी का हाथ पकड़ लो, बैसाखी ना उठाओ या वॉकर ना पकड़ो, होता है नहीं होता है? तो शब्दों का सहारा लेते बेचारे भाव की चाल बिगड़ जाती है। इसीलिए ध्यान रखना है, भावों को शब्दों में मत पिरो, और अगर कभी शब्द में कोई पिरो रहा है, शब्दों से पिक्चराइजेशन मत करो, भाव कैच करो। तभी मैंने बोला जहां स्नेह है वहां शब्द नहीं बचता है, क्या कहो उसको, कुछ कहने की आवश्यकता ही नहीं। स्त्री पुरुष भी है, जब भाव चरम पे होता है तो बोलते नहीं है, पहले बातें करते रहते हैं। जब प्रेम भाव चरम पे पहुंचता है बोलते थोड़ी हैं फिर। तो ये तो फिर ईश्वरीय भाव है, ये जितना ऊंचा जाता जाएगा शब्दों से परे होता जाएगा। शब्द थोड़ी चाहिए। अब बार बार कहना थोड़ी है कृष्ण जी को राधा को मैं बहुत प्रेम करता हूं, या राधा जी को थोड़ी ही कहना है। राधा जी का समर्पण बता रहा है प्रेम, और भगवान कृष्ण जो तरह तरह से उनके लिए कर रहे हैं उनका प्रेम बता रहा है। उससे भी ऊपर जब वो राधा जी का ध्यान करके राधा रूप हो जाते हैं, वो कृष्ण का ध्यान करके कृष्ण रूप हो जाती हैं, यही प्यार का सबसे बड़ा आशीर्वाद है। इससे आगे क्या जाना है, शब्दों में क्यों बांधना है फिर इसको, जरूरत ही नहीं। ये भजन हमने बना दी, हम प्रेम दीवानी है, वो प्रेम दीवाना है, गोपियों ने थोड़ी गाया कुछ ऐसा।
उन्होंने अपनी साधारण सी बात की, अपनी बात आगे रखी, बात खत्म कर ली उन्होंने। शब्दों का एक माया जाल है, बहुत अटकाता है ये। और पता है इस मार्ग पर भी बहुत लोग फिसलते हैं। एक तो अपने को शब्द जाल में बांधते हैं, फिर सोचते हैं गुरु को भी शब्द जाल में बांधें, वो समझेंगे हमारा बड़ा भाव, हमारा बड़ा प्यार। शब्द जाल है सारा। प्रभु भावना दा भूखा, ना शब्दों का भूखा ना चीजों का भूखा, प्रभु भावना दा भूखा। कुछ ना समझ आए ना कभी, भाव इतना तो उस बुजुर्ग माता जी की तरह कि जो बात कर रहे हैं प्यारे की कर रहे हैं और झूम जाओ। चलो कभी कभी लगता है नहीं समझ आता, कोई बात नहीं, ना आए, लेकिन क्रिटिसिज्म तो ना हो, निंदा तो ना हो, मन में कुड़कुड़ तो ना हो, शोर तो ना हो। बात तो तब है। आज किसी के घर दुख सुख हुआ, शादी में पहुंच भी गए, कुड़कुड़ कर रहे हैं, तो भैया इतना प्यार था, तुम जाने वाले के साथ चले जाते ना, हम देखते, तुम्हारा ही प्यार टपक रहा था इतना, तुम चल देते ना साथ, क्यों ना गए, बैठे क्यों अभी तक, इतना ही ज्यादा प्यार है। तो किसी के यहाँ डेथ हुआ, गुरुजी बैठे थे, एक आई बड़ी दूर से दहाड़े मारती रोती गिरी आके बड़ी, भगवान उसको बोलते हैं सुन, इसका पति तेरा कौन लगता था? मुंह ऊपर करके मेरा कौन लगता था, मेरा कौन लगता था? तो भगवान ने बोला तू इतना काहे शोर मचा रही है, रो रही, सत्संग रुकवा दिया हमारा। कहती हो तो फॉर्मेलिटी करनी पड़ती है। भगवान ने हम सबको दिखाया, बोला देख लो हाल। और दो मिनट बाद अपना चाय पी रही है, हंस रही है, गप्पे मार रही है। भगवान बोले देखो ये सब दिखावा, ड्रामेबाजियां करते हैं आके, असल दुख किसी को नहीं है। दुख होता तो देखते जरा दुख में तुम साथी बनते, देखते जरा दुख का समय तुम पार करवाते। उस समय तो हर कोई अपना घर गृहस्थ, अपना बाल बच्चा, नहीं मेरे बच्चों ने स्कूल जाना है, जाना तो पड़ेगा, ऐसे तो करना पड़ेगा। फिर, फिर ये दुखड़े का दिखावा क्यों, नाटक क्यों, नौटंकी किस लिए फिर फालतू की? तो ये दुनिया है जो शब्द जाल में भ्रमित है और दूसरों को भरमाती है, दूसरों को जबरदस्ती इमोशनल करने की कोशिश करते हैं। कई लोग आते हैं ना, हम स्वरूप देख के रोना आ जाता है डैडी जी का। मैंने कहा क्यों, पहले कितना पूछ लिया था डैडी जी को, पहले कितना पूछा था भाई, दुख सुख में कभी आए, बीमारी हारी में आए, रोज फोन करते थे उनको, काहे के आंसू आ रहे हैं, सिर्फ इमोशनल डायलॉग बाजी।
और थोड़ी कुछ है। इंसान का मन अपना भी शब्दों में भ्रमित है। तुम्हें रोना ना आ रहा हो ना, चार बातें ऐसी याद करोगे रोने के लिए, फिर रोना आता है। इमोशनली अपने को वीक करना पड़ता है। भाई क्यों करें अपने को इमोशनली वीक? स्ट्रांग क्यों ना रहें? दिखावा क्यों करें? मजबूत बने, पावरफुल रहें, स्ट्रांग बने अंदर से, भगवान की रजा में राजी रहें। तेरा भाना मीठा लागे क्यों ना करें? जीते जी सेवा क्यों ना करें? इतनी सेवा कर लें जीते जी, बाद में कोई अफसोस ही नहीं। तो शब्द जाल बुनने ही नहीं पड़ते। अब शब्द जाल बुनने लगो तो फिर ड्रामा तो बहुत खड़ा हो सकता है। बुनना शुरू करो अगर, कहाँ की बात कहाँ रिलेट करो, कहाँ की कहाँ करो। हम रिलेट कर दें, हाय घर में ऐसा हो गया, दस साल पहले गुरुजी ने कहा ऐसे हो गया। रोने के लिए तो कहानी है ही सही, बना लो, बड़ी अच्छी बन जाएगी। नाने दादे परदादे कई गए होंगे, सबकी लिस्ट इकट्ठी कर लो, सारे फोटो फ्रेम लगा देते हैं इकट्ठे, आ जाएगा रोना फटाफट। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। हमें तो गुरु की बात याद है, कुछ हुआ ही नहीं। सत्य का कभी अभाव नहीं, असत्य का तो भाव ही नहीं। गुरु ने कहा शरीरों की कोई अस्थि नहीं है, आज ही अपने शरीर से भी इनकार करके बैठो। बाकी तो सत्य तो सत्य है, आद सत्य जुगाद सत्य है भी सत्य, नानक होसी भी सत्य। चलो शब्द भी पकड़ना है, फिर ऐसा शब्द पकड़ो जो ताकत दे के जाए, ऐसा शब्द क्यों पकड़ो जो कमजोर करके जाए। शब्द भी पकड़ना है तुम्हें, चलो शब्दों का सहारा भी लो, बोलो अभी हम शब्दों से ऊंचे नहीं उठे, कोई बात नहीं, गुरु के शब्द का सहारा लो, मजा आएगा जीवन जीने का। फिर ये कमजोर वाली बातों का सहारा क्यों? रंग में भंग क्यों डालना, मंगल में अमंगल क्यों करना है, हंसी में रोना क्यों है, शहनाई बज रही हो तो मातम की बात क्यों करनी है? सोचने वाली बात है ये भी। दुनिया में यही समझ तो नहीं है किसी के पास जो गुरु हमको देता है। मां को देखो, वहां बेटे को घोड़ी चढ़ा रही होगी, पति की फोटो के आगे रोने खड़ी हो जाएगी, पिक्चर में दिखाते हैं। फिर वो सोचती हमको शायद करना होगा ऐसा, या बेटे को ले जाएगी, आज तेरे पापा होते तो शादी ना कराती, पापा होते तो करा देते, चल छोड़ अब, नहीं नहीं करानी भी है, फिर करानी भी है तो फिर नाटक क्यों मार रही हो भैया, चल चुपचाप अपना घोड़ी चढ़ा, नहीं चढ़ाएगी घोड़ी, पति की याद आ गई, रुक भी नहीं सकती, फेरों का टाइम फिक्स है, देर हो रही है, रिश्तेदार खड़े हैं, पर वो दो मिनट का शगुन जरूर करेगी, लोगों को लगे कि मुझे पति भी याद आया।
अच्छा, वहां पति को याद करके रोई, बाहर आती लड़का घोड़ी चढ़ता है, ढोल पे नाच रही है। कहानी समझ में ही नहीं आती, वो सच या ये सच। वो जो अंदर अभी रो के आई वो सच था, ये जो बाहर आके ढोल पे नाच रही, वो कहती सब करना पड़ता है। ये है बुद्धि की जड़ता, सब करना पड़ता है। करना है तो ढंग से करो भैया, अगले का भी मूड मत खराब करो। अगला घोड़ी चढ़ रहा है, तुमने रोना शुरू कर दिया, क्या जरूरत है? जो कार्य कर, प्रसन्नता के समय प्रसन्न हो जाओ। दुनिया के लोग उल्टे सब, हंसी में बुलाओ तो रोने लग जाएंगे, रोने में बुलाओ हंसने लग जाएंगे। डेथ पे आएंगे, थोड़ी देर बाद बैठ के गप्पे मार रहे हैं, हंस रहे हैं आपस में। शादी में आएंगे, आंसू बहाने खड़े हो जाएंगे, हमें याद आ गई, तुम्हारे पिताजी याद आ गए, तुम्हारे दादाजी याद आ गए, तुम्हारी नानी मर गई ना वो याद आ गई। चल, अजीब बात है ये दुनिया, अजब है, बहुत बहुत अजब है दुनिया। वो देहाती चढ़ा ना बस में बकरी को लेके, तो बकरी का टिकट लगता, बकरी पे चादर डाल दी। अरे बोला कंडक्टर ने, ये कौन है? बोला मेरी नानी है। जानवर का टिकट ज़्यादा लगता है तो टिकट सस्ता मिल गया। बोला मेरी नानी है, बीमार है, इसको शहर ले जा रहा हूँ। अब थोड़ी देर में नानी ने पॉट, वो बकरी ने पॉटी कर दी, अब वो सारी फैल गई। अरे बोला ये क्या है? कहता है उसकी रुद्राक्ष की माला टूट गई है। तो ये दुनिया वालों की ना ऐसे रुद्राक्ष की माला गलत टाइम टूटती है, सबकी गलत टाइम रुद्राक्ष की माला टूट जाती है इनकी। हंसने में रोने लग जाएंगे, रोने में हंसने लग जाएंगे। आए हो बड़ा तुमको अफसोस हो रहा है, फिर बैठो ना हमारे साथ घुटने से घुटना मिला के मुंह बना के बैठे रहो। रोटियां भी खाते हैं, आपस में भी हंसते, वो आए कितने दिन बाद मिले, मसा इकट्ठे रहे हैं हम। चल आपस में गपशप चल रही है, गोष्ठी चल रही है, रोने में इनका हंसना चल रहा है। हंसने में बुला लो, वहां रोना शुरू हो जाएंगे, वहां रोना आ जाएगा। तो मतलब सही तो कहीं भी नहीं है। ज्ञानी हंसने के समय हंसता है, सीरियस होने के समय सीरियस भी होता है, ज्ञान सुना के किसी को जागृत भी करता है। ज्ञान की भी दिशा सही होनी चाहिए। इसीलिए शब्दों का मूल्य नहीं है, भावों का मूल्य है। भाव से अपने हृदय को हमेशा सही करना चाहिए। भाव से किसी की बात सुनोगे बुरी नहीं लगेगी, भाव से किसी को कैच करोगे खुश रहोगे। और भाव ही तो गलत होता है, कहता किस इंटेंशन से है, उठाते किस इंटेंशन से है, झगड़ा खड़ा हो जाता है। ज्ञानी के पास यही झगड़ा नहीं है।